अब अर्जुन के माता पिता को रात भर उहापोह में की स्थिति में नींद नहीं आती है कि सुबह अगले दिन मीरा शादी का क्या जवाब देगी। यही सोच सोच कर दोनों हैरान परेशान रहते हैं। और जब सुबह होती है, सुबह जैसे ही मीरा अपने सास ससुर के पास आती है, दोनों का पैर छूकर आशीर्वाद लेती है। आशीर्वाद लेने के बाद वो कहती है कि ठीक है पिताजी और ठीक है माताजी, अगर आप लोग इतना प्रेशर दे रहे हैं तो मैं शादी करने को तैयार हूँ, लेकिन समाज तो हमें क्या कहेगा, समाज बहुत ज़्यादा बुरा कहेगा। अब उसके सास ससुर समझाते हैं कि बेटा तुम समाज की चिंता छोड़ो, तुम जो हम लोग कह रहे हैं वो करो, हम तुम्हारा हमेशा भला चाहते हैं, चूंकि तुम हमारी बहू हो इसलिए हम आपका गलत नहीं सोचेंगे। और उसके बाद और उसके बाद मीरा तैयार हो जाती है। मीरा जब तैयार हो जाती है तो ये चर्चा उसके सास ससुर बगल वालों से करते हैं, समाज में ये बातें धीरे धीरे पहुंचने लगती हैं और फिर समाज के कुछ ठेकेदार इस पूरी बात का विरोध करते हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का एक जिला है बहराइच। इसी बहराइच जिले के एक छोटे से गांव में एक परिवार रहा करता था। परिवार में दो बूढ़े माँ बाप, दो बच्चे, जिसमें बड़ा बेटा जो था जिसका नाम अर्जुन था, जिसकी उम्र अब 24-25 साल हो चुकी थी, और छोटा बेटा जो था उसका नाम राजदीप था। अर्जुन और राजदीप दोनों सगे भाई थे। क्योंकि अर्जुन की उम्र बड़ी थी, 20-25 साल हो चुकी थी, इसलिए उनके बूढ़े माता-पिता को लगता है कि अब अर्जुन की शादी कर देनी चाहिए, सही समय आ गया है। अब जो ये परिवार था जिसमें माता-पिता थे, इनके पास खेती बाड़ी की कोई कमी नहीं थी, ठीक-ठाक खेती बाड़ी थी। घर में जो खर्चा था वो खेती बाड़ी से चलता था। खेती बाड़ी में जो भी उत्पन्न होता था, जो भी अनाज पैदा होता था, उस अनाज को बेचकर तो अपना जीवन यापन करते थे। पूरा घर हंसी खुशी से चल रहा था, किसी प्रकार की घर में कोई वैमनस्यता नहीं थी। माता पिता को दोनों बच्चे बहुत प्यार करते थे। अब धीरे धीरे लड़की वाले लोग अर्जुन को देखने आने लगते हैं। अब अर्जुन के माता-पिता का भी एक सपना था कि उनके रहते हुए, चूंकि अर्जुन के माता-पिता को बीमारी थी, अर्जुन के माता-पिता लगातार बीमार चल रहे थे, इसलिए चाह रहे थे कि उनके रहते ही, विशेष करके अर्जुन की माताजी को असाध्य बीमारी ने पकड़ रखा था। डॉक्टर ने बताया था कि अभी ज्यादा दिन की मेहमान नहीं है, इसलिए अर्जुन भी चाहता था कि उसके माता-पिता के रहते, उसके माँ के रहते ही उसका शादी का जो संस्कार है वो हो जाए, उसकी शादी हो जाए। और अर्जुन के पिताजी को ये बहुत ज़्यादा समस्या खाए जा रही थी कि अगर उसकी पत्नी यानी कि अर्जुन की माताजी बिना शादी के ही अर्जुन के शादी होने के पहले ही स्वर्गवासी हो गई, तो घर में रोटी बनाने वाला कौन बचेगा। ये सब उहापोह की स्थिति पूरे परिवार के ऊपर थी। सारे लोग इस एक भय से, एक एक डर से परेशान थे। हालांकि इन चारों सदस्यों में आपस में जो प्यार होना चाहिए एक परिवार में, वो पूरा प्यार था, सब कुछ ठीक ठाक से चल रहा था। अब धीरे धीरे जब अर्जुन को लोग देखने आने लगते हैं, अर्जुन की शादी गांव से, उसके जो गांव था वहीं से 10-15 किलोमीटर की दूरी पे एक गांव की रहने वाली एक लड़की मीरा थी, मीरा से तय हो जाती है। शादी तय होने के बाद मीरा जब अर्जुन की दुल्हन बनकर आती है, अर्जुन जब मीरा को देखता है तो देखता ही रहता है। दरअसल मीरा देखने में अच्छी खासी शरीर, देखने में बहुत सुंदर। मीरा भी जब अर्जुन को देखती है तो वो देखती है कि उसका पति वाकई में बहुत सुंदर है। अब दोनों की जो जीवन लीला थी, जो दोनों की जीवन की गाड़ी थी, वो जीवन की गाड़ी का रथ धीरे धीरे आगे चलने लगता है। दोनों हंसी खुशी अपना जीवन गुजारने लगते हैं। लेकिन इनके हंसी खुशी जीवन गुजारते हुए अभी महज एक साल ही बीता था कि कुछ ऐसा होता है कि जिसकी किसी ने कल्पना नहीं की थी, और फिर पूरी कहानी ऐसा मोड़ ले लेती है कि माता-पिता भी नहीं समझ पाते हैं और वो नई नवेली दुल्हन मीरा भी नहीं समझ पाती है कि उसकी जिंदगी में आखिर ऐसा क्या हो गया। वो तो दुल्हन बन के आई थी, उसका इसमें क्या कोई कसूर नहीं था, कुछ भी कसूर नहीं था। पूरी जीवन की गाड़ी ही अपने रोड से, अपने पटरी से उतर जाती है। बहुत ही भावुक कर देने वाली, समाज को एक नया संदेश देने वाली और दिल को छू लेने वाली ये कहानी है दोस्तों। कहानी में आगे बढ़ेंगे, लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा बस वही छोटा सा विनम्र अनुरोध है कि मेहनताना के तौर पर आप एक लाइक तो कर ही दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप पूरी कहानी किस जिले से, किस राज्य से, किस प्रदेश से, किस गांव से, किस मोहल्ले से देख रहे हैं ये भी बता दीजिएगा। दोस्तों, आप लोगों का कमेंट तो आता है, लेकिन आप लोग सिर्फ अपना नाम ही लिखते हैं, आप ये नहीं लिखते कि आप पूरी कहानी किस जिले से, किस राज्य से देख रहे हैं, तो ये जरूर लिख दिया करिए। फिलहाल जैसा कि आपको पता है, अपने इस चैनल पर जिन लोगों का प्यारा सा कमेंट और सपोर्ट हमें प्राप्त होता है उनका नाम हम कहानी में जरूर लेते हैं। तो कहानी शुरू करने से पहले वही सिलसिला, उन लोगों का नाम जिनका प्यारा सा कमेंट हमें पिछली कहानी पर प्राप्त हुआ था। सबसे पहला नाम है ब्रह्मदेव उपाध्याय, जो कि उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले से रहने वाले हैं। इन्होंने स्थान का नाम लिखा था।
दूसरा नाम है सर्वेश दुबे, जो कि छोटे भाई हैं हमारे, उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर के रहने वाले हैं। तीसरा नाम है श्रवण कुमार हरदोई, ये भी श्रवण भाई का भी हमेशा कमेंट आता है, हमेशा इनका प्यार मिलता रहता है। उम्मीद है श्रवण भाई आपका प्यार और दुलार ऐसे ही मिलता रहेगा। अगला नाम है महेश ब्रजवासी, मथुरा से हैं ये। अगला नाम है राजदीप सिंह, मुकेश कुमार हैं, शिवम त्यागी हैं, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से। दीपक लोहार हैं मध्य प्रदेश से। अजीत सिंह हैं, विश्वजीत कुमार हैं। इन लोगों का प्यारा सा कमेंट हमें पिछली कहानी पर प्राप्त हुआ था और उम्मीद है आप ये पूरी कहानी अगर यहाँ तक आए हैं तो पूरी कहानी सुनकर जरूर जाएंगे। वाकई में ये पूरी कहानी आपके दिल को छू लेगी। और कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बता दीजिएगा कि आप ये कहानी किस जिले से देख रहे थे, कहाँ से देख रहे थे और पूरी कहानी के बारे में आपका क्या कहना है। दोस्तों, अब जब मीरा अर्जुन की दुल्हन बन जाती है, घर पर आती है, घर परिवार की जिम्मेदारियां वो अच्छी तरीके से संभाल लेती है, अपने सास ससुर की सेवा करने लगती है। पति उसका जो था अर्जुन, जब भी वो ड्यूटी जाता, ड्यूटी से वापस आता, उसकी देख रेख करती, अपने सास ससुर का पैर दबाती। बहुत ही मेहनती और बहुत ही मिलनसार थी मीरा। सुबह सुबह उठ जाना, मवेशियों को जो पशु घर में पाले गए हैं उन मवेशियों का ख्याल रखना और अपने छोटे देवर का ख्याल रखना। देवर तो मीरा से इतना घुल मिल गया था, ऐसा लग रहा था कि उसे दूसरी माँ मिल गई हो इसी जीवन में। बहुत प्यार करने लगा था वो अपनी भाभी से और भाभी भी उसे बहुत प्यार करती थी। जीवन की गाड़ी अपने रफ्तार से अच्छी तरीके से चल रही थी। अचानक एक दिन अर्जुन अपनी नौकरी करने अपनी ड्यूटी पे जाता है, जहां पे वो ड्यूटी करता है। लेकिन उस दिन अर्जुन ड्यूटी जाता है, लेकिन फिर जब वो शाम को अपनी ड्यूटी से छूटता है और अपने घर जाने के लिए अपनी साइकिल से निकलता है, अभी वो साइकिल से कुछ दूर ही चला था, एक दो किलोमीटर बाद उसका आती हुई एक ट्रक से एक्सीडेंट हो जाता है। और जब ये बात कुछ देर बाद घर वालों को पता चलती है तो घर वाले ये सोच नहीं पाते हैं कि आखिर ऐसा क्या हो गया। माता पिता मौका वारदात पर पहुंचते हैं जहां उनके बेटे अर्जुन की मृत्यु हुई थी। एक्सीडेंट इतना भीषण था, वो सड़क दुर्घटना इतनी भीषण थी कि अर्जुन मौके पर ही दम तोड़ देता है। अब पत्नी मीरा भी पहुंचती है, पूरे परिवार का रो रो कर बुरा हाल था।
जैसे ही ये बात पूरे मोहल्ले में फैलती है, पूरे गांव में फैलती है, लोगों को पता चलता है, लोगों के पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाती है कि एक हंसता खेलता चेहरा जिससे आज तक पूरे गांव में किसी का विवाद ना हुआ हो, जिसने कभी इतरा कर किसी से कोई बात ना की हो, जिसके अंदर थोड़ा सा भी गुरूर ना हो, हर व्यक्ति से मिलने वाला अर्जुन आज दुनिया को छोड़कर जा चुका था। पूरी दुनिया समझिए उसकी लुट चुकी थी। पूरे गांव का एक एक बंदा आज रोने पर मजबूर था और सबसे ज्यादा रो रहे थे माँ बाप। माँ बाप के बाद जो सबसे ज्यादा परेशान हैरान दिख रहा था, जिसे सबसे ज्यादा परेशानी थी, वह थी उसकी नई नबेली दुल्हन मीरा। मीरा के ऊपर मानो दुख का पहाड़ टूट गया हो। मीरा समझ नहीं पा रही थी कि उसके पति ने उससे कैसे किनारा कस लिया। हालांकि जैसे तैसे उसकी बॉडी को पुलिस वाले वहां पर पहुंचते हैं, हालांकि जैसे तैसे उसकी बॉडी को घर वालों को पोस्टमार्टम करके उसके सुपुर्द किया जाता है घर वालों के, और घर वाले मिलकर अर्जुन का अंतिम संस्कार करते हैं। अंतिम संस्कार करने के बाद कुछ दिन बाद धीरे धीरे समय गुजर जाता है। दोस्तों, आप जानते हैं समय कभी रुकता नहीं है। समय चाहे जैसा भी हो, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, किसी के जीवन में हो, वो गुजर जाता है। सेम वही चीज अर्जुन के घर वालों के साथ भी थी और अर्जुन के पत्नी मीरा के साथ भी थी। अब धीरे धीरे समय गुजर जाता है, उसका तेरहवीं संस्कार वगैरह किया जाता है। क्योंकि अभी अर्जुन और मीरा की शादी को महज एक साल ही बीता था, ज्यादा दिन दोनों की शादी को नहीं हुआ था, इसलिए जब ये लोग उसका अंतिम संस्कार कर देते हैं, सारे क्रियाक्रम अर्जुन के कर दिए जाते हैं। अब अर्जुन के माता पिता चूंकि पहले से ही बीमार रहते थे, अब वो अपनी विधवा बहू को देखकर बहुत ज्यादा हैरान परेशान रहने लगे। उन्हें अंदर से सदमा सा लगने लगा कि अब क्या होगा। कुछ दिन वो अपने मायके में जाकर अपने दिन काटती है, उसके बाद फिर वो ससुराल आ जाती है। और जब फिर से ससुराल आती है तो माता पिता जब देखते हैं तो उनको फिर से एक बार दुख होता है कि आज उनका बेटा नहीं है, लेकिन उनकी जो बहू है वो बेटे का रोल अदा कर रही है। अब मीरा अपने ससुराल में ही रहने लगती है। कुछ दिन बाद धीरे धीरे लोग ये कहते हैं कि देखो मीरा, तुम्हारी जिंदगी बहुत बड़ी है और अभी तुम्हारी उम्र ही कितनी है, तुम कहीं और देखकर शादी कर लो। और कुछ लोग ये सलाह देते हैं कि जो अर्जुन का छोटा भाई है उससे मीरा शादी कर ले। लेकिन उम्र की गैपिंग ज्यादा थी और मीरा के सामने जब ये प्रस्ताव जाता है तो मीरा सीधा कहती है कि जिस देवर को मैं बेटे के समान मानती हूँ और जिस देवर के उम्र में और मेरे उम्र में बहुत ज्यादा फासला है, उस देवर को मैंने बेटे के रूप में हमेशा देखा है, मैं उससे शादी कैसे कर सकती हूँ। और मैं अब सिर्फ और सिर्फ अपने पति अर्जुन की ही बनकर रहूंगी। मेरे जीवन में यादें हैं, बहुत सारे प्यार के मौके हैं जिनके सहारे मैं अपना जीवन गुजार दूंगी। लेकिन मीरा के माता पिता ऐसे थे कि मीरा को समझाते हैं कि मीरा तुम शादी कर लो, लेकिन मीरा थी कि वो तैयार नहीं थी। धीरे धीरे समय गुजर जाता है। एक दिन अर्जुन के माता पिता बैठते हैं और सोचते हैं, मीरा को बुलाते हैं, बात करते हैं। और मीरा का जो अर्जुन के जाने के बाद हाल था, पूरे गांव में मीरा की चर्चा होती थी कि शायद ऐसी बहू ईश्वर सबको दे, एक ऐसी बहू जो नई नवेली है, जिसका एक साल के अंदर ही सुहाग उजड़ गया, लेकिन उसके अंदर कोई भी ऐब नहीं है, कोई भी गलती नहीं है। आज भी वो उसी तल्लीनता से, उसी दिल से अपने सास ससुर की सेवा करती है। वो अपने सास ससुर की सेवा ऐसी करती है जैसे उसने अपने मायके में अपने माँ बाप की की हो। उसके माँ बाप आते हैं, अर्जुन के माता पिता उन उसके माँ बाप को बुलवाते हैं और कहते हैं कि देखिए आपकी बिटिया की उम्र अभी ज्यादा नहीं है, ऐसे में आपको बिटिया की शादी कर देनी चाहिए। वो तुरंत ही मना कर देती है, कहती है कि पिताजी, अपने दोनों पिताजी से, यानी अपने ससुर जी से और अपने पिताजी से, दोनों से कहती है कि मैं अब शादी नहीं करूंगी। बहुत से लोग उसे समझाते हैं लेकिन वो नहीं समझती है। अचानक से एक दिन ससुर जी की तबीयत खराब होती है और ससुर जी मीरा को बुलाते हैं और मीरा को समझाते हैं, कहते हैं बेटा देखो जीवन बहुत लंबा है, जीवन की डगर बहुत लंबी है, मैं समझता हूं तुम्हारा पति दुनिया से गया है, तुम्हें कितना दर्द है, मुझे भी वही दर्द है क्योंकि मेरा तो जवान बेटा चला गया है, मेरा मेरी तो पूरी दुनिया उजड़ गई है बेटा। ऐसे में बेटा तुमसे हाथ जोड़कर अब मैं बहुत ज्यादा बीमार रहने लगा हूं और तुम्हारी सासू माँ भी ज्यादा बीमार रहने लगी हैं और हमें ये चिंता खाए जा रही है कि हमारा स्वर्गवास होने के बाद, हमारे ना रहने के बाद बेटा तुम्हारी देखभाल कौन करेगा, इसलिए मैं तुमसे हाथ जोड़ता हूं, तुम शादी कर लो। काफी देर तक मीरा सोचती समझती है और रात भर की मोहलत मांगती है अपने सास ससुर से कि हमें रात भर की मोहलत दे दीजिए ससुर जी, सासू माँ जी, मैं आपको सुबह फैसला बताऊंगी कि वास्तव में मैं शादी करूं या ना करूं। अब अर्जुन के माता पिता को रात भर उहापोह में की स्थिति में नींद नहीं आती है कि सुबह अगले दिन मीरा शादी का क्या जवाब देगी। यही सोच सोच कर दोनों हैरान परेशान रहते हैं। और जब सुबह होती है, सुबह जैसे ही मीरा अपने सास ससुर के पास आती है, दोनों का पैर छूकर आशीर्वाद लेती है। आशीर्वाद लेने के बाद वो कहती है कि ठीक है पिताजी और ठीक है माताजी, अगर आप लोग इतना प्रेशर दे रहे हैं तो मैं शादी करने को तैयार हूं, लेकिन समाज तो हमें क्या कहेगा, समाज बहुत ज्यादा बुरा कहेगा।
अब उसके सास ससुर समझाते हैं कि बेटा तुम समाज की चिंता छोड़ो, तुम जो हम लोग कह रहे हैं वो करो, हम तुम्हारा हमेशा भला चाहते हैं, चूंकि तुम हमारी बहू हो इसलिए हम आपका गलत नहीं सोचेंगे। और उसके बाद और उसके बाद मीरा तैयार हो जाती है। मीरा जब तैयार हो जाती है तो ये चर्चा उसके सास ससुर बगल वालों से करते हैं, समाज में ये बातें धीरे धीरे पहुंचने लगती हैं और फिर समाज के कुछ ठेकेदार इस पूरी बात का विरोध करते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। बहुत सारी अड़चने आती हैं, लेकिन मीरा के सास ससुर उन अड़चनों की परवाह ना करते हुए, बल्कि मीरा के भविष्य की परवाह करते हुए उसके लिए एक सुंदर सा लड़का ढूंढने लगते हैं। लड़का वो देखते हैं ऐसा हो जो कि मीरा की कदर कर सके और उसे इस बात से मतलब ना हो कि मीरा की एक शादी और हुई है। काफी दिन तक उसके सास ससुर खोजबीन करते हैं एक अच्छे लड़के की, और उनकी खोजबीन ये एक महीने के अंदर रंग लाती है। एक गांव के पड़ोस का एक लड़का जिसका नाम रघु होता है। रघु देखने में ठीक ठाक, मेहनती, ईमानदार, कर्मठ व्यक्ति था। रघु से जब चर्चा चलाई जाती है कि क्या तुम, उसके सास ससुर पूछते हैं मीरा के रघु से कि क्या तुम मेरी विधवा जो बहू है उससे शादी करोगे? रघु कहता है कि हाँ, मैं उससे शादी करूंगा। और फिर सास ससुर बिना समाज की परवाह किए उस अपनी बहू को, जो कि उनके बेटे की पत्नी थी, उसका विवाह तय करते हैं। तारीख तय की जाती है। कुछ लोग समाज में इस पूरी शादी का विरोध करते हैं, लेकिन मीरा के भविष्य को देखते हुए उसके सास ससुर इनकी कोई परवाह नहीं करते कि समाज क्या कहेगा। और फिर समाज में कुछ मानिंद व्यक्तियों के बीच मीरा और रघु की दोबारा से शादी होती है। वो सास ससुर उस मीरा को, जो कि उनकी खुद की बहू थी, एक बिटिया की तरह शादी करते हैं, विदाई करते हैं। अब जब मीरा विदा होने लगती है तो सास ससुर का रो रो कर बुरा हाल था। सास ससुर सोच रहे थे कि आज अर्जुन वास्तव में दुनिया छोड़कर चला गया। उनके सास ससुर को लग रहा था मीरा के कि आज मेरा बेटा तो गया ही, आज मेरी बहू भी गई। लेकिन उन्होंने ये सब बातें ना सोचते हुए, इन सब बातों पर अमल ना करते हुए, बल्कि इस चीज पर फोकस किया कि उनकी बहू की जिंदगी बन जाएगी। और फिर मीरा और रघु एक साथ रहने लगते हैं। दोनों की जीवन में अच्छी खासी सब कुछ ठीक ठाक चीजें चलने लगती हैं। दोनों का दाम्पत्य जीवन फिर से खुशहाल हो जाता है और माता पिता, सास ससुर दोनों अपनी उस विधवा बहू की शादी अपने रहते हुए निपटा देते हैं, अपनी जिम्मेदारियों का निपटारा कर देते हैं। दोस्तों, इस पूरी कहानी का मतलब बस इतना था कि रिश्ते हमेशा खून से ही नहीं होते हैं। बहुत सारे समाज में हमारे ऐसे रिश्ते हैं जो बिना स्वार्थ के काम करते हैं, जिनके पास कोई स्वार्थ नहीं होता है, उनके पास होती है तो एक अच्छी सोच के जीवन को अच्छा बनाने की सिर्फ कोशिश होती है, स्वार्थ तनिक भी नहीं होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर पूरी कहानी में आपने देखा कि एक सास ससुर ने कैसे अपने बेटे के जाने के बाद, चूंकि अभी उनकी बहू की उम्र बहुत ज्यादा नहीं थी, इसलिए उन्होंने ऐसा फैसला लिया और उस बहू को अपनी बिटिया से, अपनी बिटिया की तरह अच्छी खासा, अपनी बिटिया की तरह एक अच्छा खासा लड़का देखकर उसका जीवन अच्छे से फिर भविष्य चल सके, इसलिए उन्होंने अपना स्वार्थ ना देखते हुए अपनी बहू की दूसरी जगह पे शादी कर दी। तो दोस्तों, ये थी पूरी कहानी। आप पूरी कहानी के बारे में क्या कहना चाहते हैं? क्या अर्जुन के माता-पिता यानी मीरा के सास ससुर का जो ये फैसला था कि उनकी जवान बहू की शादी किसी और के साथ हो जाए ताकि उसका फिर से दोबारा जीवन बच सके, क्योंकि अभी उम्र ज़्यादा नहीं थी, उनका फैसला सही था या गलत था? आप पूरी कहानी के बारे में क्या कहना चाहते हैं और आप ये पूरी कहानी किस जिले से, किस राज्य से, किस प्रदेश से देख रहे थे, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, ताकि अगली कहानी में मैं आपका नाम जरूर ले पाऊं। मिलता हूं ऐसी एक नई दिल को छू लेने वाली कहानी के साथ आपको जल्द ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।